नमस्कार दोस्तों, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप लोगों को कहूंगा कि मेरा जो रेगुलर ये वीडियोस अपलोड करने का रीजन है वो है कि मैं आप लोगों को अवेयर कर सकूं किस तरीके से आप लोग अपनी बॉडी को फिट रख सकते हो, अपनी बॉडी को आप लोग मेंटेन कर सकते हो आज के बिजी शेड्यूल में। तो दोस्तों मेरे को उस पर्पस में सपोर्ट करने के लिए सबसे पहले तो मैं सभी लोगों को thanks करूंगा और मैं कहूंगा कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें। दूसरा दोस्तों, जो आज की मेरी थीम है वो है दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स की कॉल आती है कि सर सबसे अच्छा फैट बर्नर बताओ जिससे हमारी बॉडी फैट लूज कर सके, जल्दी से फैट लूज कर सके। दोस्तों आज मैं जिस फैट बर्नर के बारे में आप लोगों को बताऊंगा आप लोग हैरान रह जाएंगे कि that is itself a fat, वो खुद एक तरह का फैट है और हम फैट से फैट बर्न करेंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अधिकतर लोग हमें बहुत टाइम से सिखाया जा रहा है, हम अलग अलग फिटनेस मैगजीन से, न्यूज़पेपर से, कई जगह से हम सीख रहे हैं कि फैट नहीं लेंगे तो हमारी बॉडी फैट बर्न करती है। फैट लेना फैट लेना is the main culprit. Fat की वजह से जब हम फैट खाते हैं ना तो हमारी बॉडी में फैट इंटेक होता है, लेकिन और फैट स्टोर करती है हमारी बॉडी। लेकिन दोस्तों क्या आप लोगों को पता है कि कोई ऐसा भी फैट होता है जो कंज्यूम करने से, जो लेने से हमारी बॉडी एक फैट बर्निंग मशीन बन जाती है? जी हां दोस्तों, वो फैट है Flax seeds. और Flax seeds को हम हिंदी में कहते हैं अलसी। ये आप अगर अपनी मम्मी से, अपनी दादी से पूछेंगे तो सभी को पता है अलसी की एक दाल होती है। और ये किसी भी किराने की स्टोर पे आप जाएंगे, अस्सी रुपए, सौ रुपए किलो, एक सौ बीस रुपए किलो के रेट से आप लोगों को बहुत इजीली अवेलेबल भी हो जाएगी। और दोस्तों अब मैं ये बताऊंगा ये काम किस तरीके से करती है। दोस्तों हमारी डाइट के अंदर तीन तरह के फैट्स होते हैं, एक तो सैचुरेटेड फैट, एक अनसैचुरेटेड फैट, ठीक है। और जो सैचुरेटेड फैट होता है ना वो हमारी बॉडी स्टोर करती है, वो हमारी बॉडी के अंदर इकट्ठा होता है और बल्ज बन, बल्जेस बनते हैं। और दूसरा होता है अनसैचुरेटेड फैट। अनसैचुरेटेड फैट वो फैट होता है जो दोस्तों हमारी बॉडी में स्टोर नहीं होता and that is good for us, वो हमारे हार्ट के लिए अच्छा होता है। और अनसैचुरेटेड फैट्स में भी दोस्तों तीन तरह के फैट्स होते हैं, omega three, omega six and omega nine.
ओमेगा नाइन कुछ एक ऐसे फूड्स होते हैं, ओमेगा नाइन जब हम प्रॉपर डाइट लेते हैं ना, प्रॉपर प्रोटीन्स लेते हैं, प्रॉपर कार्ब्स लेते हैं और प्रॉपर फैट इंटेक होता है, तो ओमेगा नाइन हमारी बॉडी ना अपने आप प्रोड्यूस कर लेती है। फिर सेकंड एक फैट आता है वो ओमेगा सिक्स होता है। ओमेगा सिक्स जो फैट होता है ना वो बादाम में होता है, आलमंड्स में होता है। ओमेगा सिक्स जो फैट होता है वो एग योक में होता है। ओमेगा सिक्स जो फैट होता है उसका एक बहुत बड़ा रेशियो मिल्क के अंदर होता है। तो जो ये ओमेगा सिक्स वाला फैट होता है ये हमारी बॉडी को मसल्स ग्रो करने में मसल्स ग्रो करने में हेल्प करता है ओमेगा सिक्स। ओके, अब जो मेन फैट जिसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा हूं, जो एक फैट बर्नर का रोल कर, प्ले करता है, बहुत अच्छा फैट बर्नर है और बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स बिना उस फैट बर्नर के श्रेडेड नहीं हो सकते, that is omega three. जी हां दोस्तों, omega three is the best fat burner in this world. और ओमेगा थ्री हम नेचुरली ले सकते हैं और किन किन फूड से ले सकते हैं हम। जब हम ओमेगा थ्री खाते हैं ना तो वो जैसे एक वॉश बेसिन होता है, सिंक होता है, वो कई बार जब चोक हो जाती है तब उसमें हम ऊपर से तेजाब डालते हैं, तो जैसे वो तेजाब उस चोक्ड पाइप को खोल देती है, बिल्कुल वैसे ही ओमेगा थ्री जो फैट होता है हमारी बॉडी में जहां जहां पे भी क्लोटिंग होती है, हमारे हार्ट में जो भी फैट ब्लॉक हुआ होता है उसको वैसे ही क्लीन करता जाता है दोस्तों। तो ओमेगा थ्री हमें अपनी डाइट में जरूर रखना चाहिए। और ओमेगा थ्री के सोर्सेज क्या हैं? The best sources of omega three, vegetarian diet की बात कर रहा हूं मैं। वेजिटेरियन डाइट में ओमेगा थ्री सोर्सेज में बेस्ट और नंबर वन है फ्लेक्सीड और अलसी। वो आपको किसी भी किराने की दुकान पे आपको इजीली मिल जाएगा। और दोस्तों जो सेकंड बेस्ट वेजिटेरियन चीज जिस जो that is full of omega three fats, जिससे कि आप अपनी बॉडी का फैट बहुत इजीली बर्न कर सकते हैं, that is walnuts और अखरोट। तो दोस्तों आज मैंने आप लोगों को दो बेस्ट वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स के बारे में बताया है, कंज्यूमेबल आइटम्स के बारे में बताया है, जो आपको किराने की दुकान से, एक नॉर्मल शॉप से मिल जाएगी, जिससे कि आप अपना फैट बहुत जल्दी और बहुत अच्छे तरीके से बर्न कर सकते हैं। और अगर आप लोगों की कोई भी क्वेरी है कि भाई इन दोनों को आपने कैसे यूज करना है, आप लोग मेरे और वीडियोस भी देखते रहें, मैं उनमें आप लोगों को समझाऊंगा कि किस तरीके से अलसी को और अखरोट को, इन दोनों को यूज करने से आप अपनी बॉडी का फैट बर्न कर सकते हैं। इन दोनों को इकट्ठे कंज्यूम करने से मैं एश्योर करता हूं कि हार्ट रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं वो मोस्टली लोगों की मिनिमाइज हो जाएंगी। तो जिन लोगों को हार्ट प्रॉब्लम है या हार्ट ब्लॉकेज है तो उनको ओमेगा थ्री के रूप में अलसी और अखरोट जरूर खाने चाहिए। These two things are very much important to burn fat and keep your heart healthy. तो दोस्तों, और जिन साथियों ने मेरा ये YouTube channel subscribe नहीं किया है, मैं उनको दोबारा कहूंगा कि आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को हेल्प कर सकूं फिटनेस के फील्ड में। और किसी की भी कोई भी क्वेरी हो फिटनेस से रिलेटेड तो आप लोग मेरा मोबाइल नंबर है उस पर आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। And you can you guys can place your order for supplements all over India. We deliver supplements free home delivery all over India. Thanks a lot दोस्तों, वंदे मातरम।